अस्सलाम मैं हूँ अब्दुल्ला और जैसे कि पिछली वीडियोस में आपको सबसे पहले बताया था मैंने कि ट्रीज़ क्या होते हैं, आज हम उसकी Implementation देखेंगे विद Python Code. तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ट्री का दोबारा से थोड़ा बता दूँ कि जो ट्री है वो क्या होता है। उसकी एक रूट होती है, उसके बाद उसके चिल्ड्रन होते हैं जिन्हें हम उनकी नोड्स वगैरह भी कहते हैं। अगर एक बाइनरी ट्री है तो उसकी दो से ज़्यादा चिल्ड्रन नहीं हो सकते क्योंकि वो बाइनरी ट्री है। बाकी अगर कोई और ट्री है, दूसरा ट्री है, तो उसके नोड ज़्यादा भी हो सकती हैं। यानी सबसे पहले रूट, फिर उसके लीव्स, चिल्ड्रन को हम लीव्स भी कहते हैं। अगर उन चिल्ड्रन के आगे नीचे कोई और नोड ना हो तो वो लीव्स ही रहते हैं, लेकिन अगर उन चिल्ड्रन के आगे भी नीचे से ब्रांचेज या नोड्स निकल रही हों तो जब हम उस नोड पर पहुंच जाते हैं तो वो वाली जो नोड है वो रूट बन जाती है और उसके जो नीचे होते हैं वो उसके रूट बन जाती है, जो उसके नीचे होते हैं वो उसके लीव्स होते हैं। अब हम देखते हैं कि हम पाइथन के अंदर इसको किस तरह से इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैंने <clears throat> एक ट्री की क्लास बनाई, जैसे कि यहाँ पे मैं कर्सर से आपको दिखा रहा हूँ। मैंने ट्री की क्लास बनाई, मैंने उसको इनिशियलाइज़ किया कि उसके अंदर मैंने सबसे पहले क्या रख दिया, मेरे पास ट्री में सबसे पहले क्या होना चाहिए, रूट। तो मैंने उसको पैरामीटर में पास किया सेल्फ और रूट, और मैंने कहा कि सेल्फ डॉट रूट इक्वल है रूट के, यानी जो भी मैं इसके अंदर रूट भेजूंगा वो इसकी रूट होगी। फिर मैंने कहा कि इसके अंदर चिल्ड्रन भी हो सकते हैं, जिसको मैंने कहा अभी एम्प्टी लिस्ट है, क्योंकि मैं उसके अंदर जितना एडिशन कराऊँ करवा सकता हूँ। उसके बाद मैंने एक उस क्लास के अंदर, ट्री की क्लास के अंदर एक ऐड नोड का फंक्शन बनाया। ये फंक्शन क्यों बनाया? ताकि मैं चिल्ड्रन के चिल्ड्रन की जो है उसकी ऑब्जेक्ट, उसके अंदर अपना ऑब्जेक्ट पास करके नोड बना सकूं। रूट तो मुझे मिल जाएगी, लेकिन जब मैंने रूट को ट्री को एक्सपैंड करना है तो मुझे उसके नोड्स चाहिए, तो इसलिए मैंने ऐड नोड का फंक्शन बनाया जिसके पैरामीटर में मैं ऑब्जेक्ट भेजूंगा और वो जो ऑब्जेक्ट है वो उसके चिल्ड्रन में अपेंड हो जाएगा। उसके बाद मैंने नोड की क्लास बनाई, क्योंकि मैं नोड तो ऐड कर दूंगा लेकिन मैंने अब नोड के अंदर डाटा भी तो डालना है, तो मैं वो डाटा कैसे डालूंगा। ये जो नोड की क्लास है इसको मैंने इनिशियलाइज करवाया कि इसके अंदर मैं डाटा डालूंगा, उसके बाद ऐड नोड में ऑब्जेक्ट को अपेंड कर दूंगा। वो कौन सा ऑब्जेक्ट होगा, वो मेरे डाटा का ऑब्जेक्ट होगा। ठीक हो गया, ये मेरी बन गया ट्री का स्ट्रक्चर। यानी सबसे पहले ट्री की क्लास जो कि रूट बना देती है और उसके अंदर एक फंक्शन है ऐड नोड का जो कि चिल्ड्रन के अंदर ऑब्जेक्ट को अपेंड कर देगा। फिर एक नोड की क्लास है जो कि जो मेरा डाटा होगा वो उस ब्रांचेज में ऐड करता जाएगा।
अब मैं कहता हूँ कि मैं एक वैसे ही आपको इसकी एक एग्जांपल देता हूँ कि मैं कहता हूँ कि एक ट्री बनाओ, ट्री के अंदर मैंने रूट भेज दी हेड होंग को, ये क्या करेगा, एक ट्री बनाएगा और उसका रूट का डाटा डाल देगा। अब मैं ये अपने इसके यानी कि जो मेरा ये फन क्रॉप है, फन क्रॉप जो है ये मेरा एक ट्री है। अब मैं इसकी रूट प्रिंट करता हूँ, जैसे कि यहाँ पे मैंने कहा print fun crop dot root, तो देखते हैं मुझे क्या मिलता है। मैंने ये फंक्शन को रन किया, मुझे देखें क्या आंसर आया, हेड होंग को ओके हो गया, यानी कि ये उसने उसकी रूट ऐड कर दी है। अब मैं चाहता हूँ कि मैं उसकी नोड्स भी ऐड कर सकूँ, यानी मैं नोड्स ऐड कर सकूँ। तो मैंने क्या किया, मैंने कुछ उसके अंदर नोड्स ऐड की। मैंने अपना ट्री लिखा, उसका फंक्शन क्या क्या है, ऐड नोड, ठीक है, और उसके अंदर मैंने नोड ऐड कर दी VP of stuff, VP of Shanghaians and VP of hootenanny, मैंने इसको ऐड कर दिया। अब मैं इसको प्रिंट करवा रहा हूँ कि मेरे पास जितना भी डाटा है, मैंने लूप लगाई कि मेरे पास जितना भी डाटा है उसके चिल्ड्रन में वो सारा मेरे पास आ जाए। अभी मैंने क्या क्या ऐड किया है, मैंने तीन चीज़ें ऐड की हैं, नोड तीन ऐड की हैं। आगे मैं अभी इस नोड के ऊपर इनके चिल्ड्रन के ऊपर अपना डाटा भी ऐड करूँगा। मैंने ट्रीज को रन किया, अब देखें अब उसने मुझे क्या क्या प्रिंट करा के दिया। सबसे पहले तो ये प्रिंट करा दिया उसने उसकी रूट ट्री की, ये है। उसके बाद उसने उसके जितने चिल्ड्रन थे, यानी मैंने उसके जितने चिल्ड्रन ऐड कराए थे, सबसे पहले जो था वो वीपी ऑफ स्टफ था, उसके बाद आगे जो ये ऐड करवाया था ये वाला था, और उसके बाद तीसरा उसने ये भी मुझे शो करवा दिया। अब मैं चाहता हूँ कि मैं इनके चिल्ड्रन के अंदर अपनी कोई और डाटा ऐड कराऊँ, यानी कि जो फर्स्ट चाइल्ड है ट्री का, मैं उसके ऊपर अपनी नोड ऐड करवा रहा हूँ। मैं कहता हूँ ट्री के चिल्ड्रन पे जाओ और उसका जीरो इंडेक्स यानी पहले इंडेक्स पे नोड ऐड कराओ, और नोड में मैं भेज रहा हूँ मैनेजर ऑफ फन, ठीक हो गया। अब मैं कहता हूँ कि मैंने फर्स्ट चाइल्ड को प्रिंट करना है और उसका जो ट्री है उसको भी देखना है, यानी कि ट्री का ट्री का पहला चिल्ड्रन और उसका डाटा वो क्या है, और उसके बाद मैंने देखना है कि ट्री का जो नोड है उस नोड के आगे से जो अपेंड हुई हुई है उसका डाटा क्या है। तो मैंने इसको भी रन किया तो ये मेरे पास आ गया द पोजीशन अंडर, ये यहाँ से आया द पोजीशन अंडर, आगे उसने यहाँ पे जो पहली नोड आ रहा था, पहला चिल्ड्रन आ रहा था, उसके ऊपर क्या था, वीपी ऑफ स्टफ इज, उसके बाद मैंने ऐड कराया था ये जनरल मैनेजर ऑफ फन, मैंने ये ऐड कराया, ऐड कराया था ट्री के पहले चिल्ड्रन पे जाओ और उसके अंदर नोड ऐड करा दो जनरल मैनेजर ऑफ फन।
तो ये मेरे पास जो है प्रिंट होके आ गया। तो यूँ आज हमने कोड के थ्रू देखा, जैसे कि पहले मैंने आपको ट्री की सारी एक्सप्लेनेशन समझा दी थी, तो आज हमने कोड के थ्रू देखा कि हम किस तरह रूट ऐड करते हैं, किस तरह उस रूट के अंदर नोड ऐड करते हैं, और फिर किस तरह चिल्ड्रन के अंदर, रूट की चिल्ड्रन के अंदर और फिर उन चिल्ड्रन के अंदर डाटा किस तरह से इंसर्ट करते हैं। तो ये थी हमारी बेसिक सी ट्री की Implementation थ्रू Python Code.